Good evening to all. How are you students? How is your study? Hope it's going on well. तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं अपने वर्क को। Very good evening Reena, Rakhi, Deepti, Rajesh, Hemant, Neelam, very good evening बच्चों। तो सभी बच्चे लगभग तैयार हैं अपने वर्क के लिए और बच्चों शुरू करते हैं series 30 on PYQs। I welcome you on this channel English by Janmesh sir. चलिए बच्चों शुरू करते हैं अपने आज के वर्क को और आज का वर्क हमारा फिर से इंपॉर्टेंट है। और ये रहा बच्चों सबसे पहला question. First, the very first question for you people is there. अगर आप देखें बच्चों जी, मोहित, कविता, राहुल, कमलप्रीत, बंटी, बहुत अच्छे बच्चों, तमन्ना, किरण, गुड इवनिंग एवरीवन। तो बच्चों सबसे पहला क्वेश्चन हमारा बना है यहाँ पे, हम जरा चेक करते हैं इसको। The first question for us, तो आंसर क्या होना चाहिए बच्चों? हार्डली। ओके, ज्यादातर बच्चे हार्डली आंसर कर रहे हैं। ओके, दैट्स ग्रेट। तो बिल्कुल सही है बच्चों। अगर हम क्वेश्चन नंबर 1 को देखें और यहाँ पे देखें स्कैर्सली का हमें बेसिकली क्या देखना है, नियरेस्ट। नियरेस्ट का मीन्स क्या बना, सिनोनिम, तो 100% बात है हार्डली बनेगा। और अगर बच्चों मैं हार्डली और स्कैर्सली की बात करूं तो ये कौन से, मतलब हमारे क्या पार्ट ऑफ स्पीच है, नाउन है, प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है, एडवर्ब है, कंजंक्शन है, क्या है? अगर हम हार्डली, जी Palak good evening, good evening Sabiya, अगर हम हार्डली और स्कैर्सली की बात करें, देखो कितने वर्ड्स हैं, ये सारे वर्ड्स देखेंगे, scarcely, hardly, always, sometimes, frequently, ये बच्चों हैं क्या, एडवर्ब हैं। बहुत अच्छे सब बच्चे, वेरी गुड। ये सारे ही वर्ड्स एडवर्ब हैं, ये आपको ध्यान रखना है। यस ज्योति, पीजीटी का रिजल्ट आ गया है, अभी अभी मैंने देखा है जस्ट। तो आप में से कोई बच्चा जिसका पीजीटी में सिलेक्शन हुआ हो मुझे बताए। जी बच्चों बताइए, क्या किसी का सिलेक्शन आप में से हुआ है? अच्छी न्यूज दें। तो बच्चों हार्डली, स्कैर्सली का सिनोनिम बनेगा हार्डली। क्वेश्चन नंबर 2 पे आते हैं। The following sentence has been divided into 4 parts. One contains the error. Error आपको ढूंढनी है कि किसमें एरर होगी हमारी। अच्छा ठीक है, कितनी कट ऑफ गई है? अभी कट ऑफ नहीं देखी है राहुल, अभी हमने कट ऑफ नहीं देखी है। तो बच्चों देखो, the groom arrived late, isn't it, या फिर फॉर द वेडिंग, कहां पे गलती होगी? अच्छा 183 जनरल, ओके ओके ओके, ठीक है ज्योति।
अच्छा सारे सब्जेक्ट आ गया, ठीक है ठीक है, गुड ग्रेट, ठीक है ठीक है बच्चों, अभी चेक करेंगे क्लास के बाद में। ऑल राइट ऑल राइट, तो सब बच्चे मुझे बताएँ इसमें क्या आंसर बनेगा आपका। कुछ बच्चों ने बी आंसर कहा है अराइव्ड लेट, कुछ बच्चों ने सी आंसर किया है, कुछ ने डी आंसर किया है। जी बच्चों ध्यान से देखो, यहाँ पे लिखा है the groom arrived late for the wedding, है ना, इजंट इट। पहली बात तो यहाँ पे कोमा लगेगा और ये इजंट इट में गलती है क्योंकि अगर हम इसे पास्ट इंडेफिनिट में बना रहे हैं तो बच्चों हेल्पिंग वर्ब यहीं से जाएगी, तो बजाय इसके डिड लगेगा, क्या बनेगा, डिडंट इट, तो ये इजंट की बजाय डिडंट बनेगा, तो बच्चों यहाँ पे सी आंसर बनेगा आपका, इसमें गलती यहाँ पे है। ठीक है बच्चों, करेक्ट बात। नेक्स्ट क्वेश्चन, अ शो टॉपर, इसका मीन्स क्या बनेगा? A show top stopper, a show stopper, someone who stops, stops the show, organizer show, extremely good, या बच्चों फैशनेबल पर्सन। जी बिल्कुल सही है, डिडंट इट बनेगा रीना। तो आंसर बच्चों इस क्वेश्चन नंबर थ्री का हमारा क्या होना चाहिए, what should be the answer? Three का सी बिल्कुल सही आंसर है। शो स्टॉपर का मीन्स होता है a performance that is extremely good, correct बच्चों। तो इसको ध्यान रखेंगे सब बच्चे, ये हमारी एक इडियम बन गई यहाँ पे। Fill in the blanks the appropriate preposition. देखो क्या लिखा है, they got married, they got married above 17, over 17, into या एट 17। क्या लगाएँगे बच्चों आप? हाँ जी राहुल, शो स्टॉपर का मीन्स वही है, बेस्ट परफॉर्मेंस, मार्वलस परफॉर्मेंस। तो क्या बनाएँगे बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर आप क्या देंगे? तो मैरिड के साथ में क्या एबो, ओवर, इनटू या बच्चों एट? एग्जैक्टली बच्चों एट बनेगा। बहुत अच्छे, कई बच्चों ने बिल्कुल सही जवाब दे दिया है। हाँ जी, प्रीति, किरण, राजेश, अंजलि, नीलम, अंजू, रीना, मोहित, राखी, बंटी, आशु, सबिया, कमलप्रीत, तमन्ना। वेरी गुड बच्चों। तो ये एट बनेगा क्योंकि हमें आगे एज को देखना है। एट 17 इसका मतलब होता है 17 की उम्र में। There is no cure, there is no cure dash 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 that disease. तो of that disease, for that disease, to that disease या बच्चों अबाउट दैट डिजीज। क्या आंसर बनाएँगे आप? हाँ, डिडंट ही नहीं आएगा, बिल्कुल डिडंट ही नहीं आएगा, नहीं डिडंट ही आएगा ना अंजू।
टीजीटी का भी कुछ नहीं कह सकते हैं। बच, बिल्कुल बच्चों इसका 4 आएगा, नो क्योर 4 है ना, no cure for that disease. बिल्कुल सही है बच्चों, पांचवे का बी बनेगा। 6 number, select the option that is correct about, uh, voice. Voice के बारे में देखना है, एक्टिव वॉइस के बारे में, form of the given sentence, है ना। सेंटेंस क्या है, 500 people are employed by this company. ठीक है बच्चों, तो इसकी एक्टिव वॉइस क्या बनेगी, this company employs, this company has employed, employ. सीधी सी बात है बच्चों, इज एम आर आया वो किससे बनता है, do does से, तो do does वाला देखो, इज वाला नहीं बनेगा, एम्प्लॉय बन सकता है, एम्प्लॉयज बन सकता है, ये भी गलत है, हैज नहीं बनेगा। तो कंपनी के साथ में एम्प्लॉयज आता है बच्चों, एम्प्लॉय आता है, खुद बताइए, एम्प्लॉयज आता है, तो आंसर क्या बन गया आपका, हाँ जी बहुत सही आंसर दिया है कई बच्चों ने। अच्छा डिडंट इट कह दिया है, कोई बात नहीं, वो सब्जेक्ट वहीं पे रहेगा, डिडंट ही बनेगा अगर सब्जेक्ट ही है वहां पे। ठीक है अंजू, अगला क्वेश्चन देखेंगे बच्चों, डायरेक्शन है, फिर से वही करेक्ट अल्टरनेटिव देखना है आपको, और इसमें क्या है, अंडरलाइन जो पार्ट है बच्चों वो है I did sleep. तो देखो क्या लिखा है, only when you left I did sleep. तो इसमें क्या गलती है, only when you left, I slept, did I sleep, had I slept, या बच्चों नो इंप्रूवमेंट। क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर क्या देंगे आप लोग जी बताइए। अगर बच्चों हम इसे ओनली से शुरू करते हैं, ओनली, जैसे आपने देखा not only but also, only when you left, तो आएगा यहां पे I did sleep, नहीं did I sleep, तो बी आंसर बनेगा आपका, only when you left did I sleep. Correct everyone. तो आंसर बच्चों क्वेश्चन नंबर 7 का बी बनेगा हमारा। जी समझ में आ रहा है सब बच्चों को? 7 का आंसर आपका बी बनेगा। क्वेश्चन नंबर 8, I will be happy if you will buy me apples. बच्चों सीधी सी बात है कि हमारा कैसा सेंटेंस है, ये सेंटेंस है हमारा, ये सेंटेंस है बच्चों हमारा कंडीशनल। और अगर कंडीशनल सेंटेंस में देखेंगे दोनों तरफ, जैसे I will be happy, तो इफ वाले में कभी भी विल नहीं आता बच्चों, क्या बनता है, इफ यू बाई, सिर्फ बाई आएगा यहाँ पे, प्रेजेंट इंडेफिनिट में बनता है, एक तरफ रहता है आपका फ्यूचर और एक तरफ रहता है बच्चों प्रेजेंट इंडेफिनिट। तो बजाय यहां पे बनेगा, कैसे बनेगा, if you buy me apples, यानी विल यहां से हट जाएगा। बिल्कुल सही है राहुल। तो आंसर बच्चों क्या बनेगा आपका, ए।
है ना, क्योंकि विल बाई को हमें चेंज करना है, विल बाई को देखना है क्या गलती बनेगी। डायरेक्शंस, इसमें क्या देखना है बच्चों, अपोजिट वर्ड आपको देखना है, अपोजिट इन मीनिंग, रिलक्टेंस। तो reluctance, the reluctance of the officer was obvious, मतलब श्योर थी। तो बताओ रिलक्टेंस का, रिलक्टेंस का मीन्स क्या होता है? Eagerness, hesitation, enjoyment, unwillingness. Opposite आपको देखना है। पहले तो आप ये बताओ कि रिलक्टेंस का बच्चों मीन्स होता क्या है, रिलक्टेंस का मीन्स क्या होता है? सी, बिल्कुल सही है मोहित। अगर हम देखें बच्चों रिलक्टेंस होती है एक तरह से इच्छुक होना, किसी चीज का इच्छुक होना, तो इसका उल्टा हेजिटेशन बन जाएगा। हेजिटेशन का मीन्स है बच्चों के मतलब किसी चीज को करने में इच्छा न बनना, अ, इच्छा बनना, हेजिटेशन रखना, रिलक्टेंस अनिच्छुक, हेजिटेशन। यस, सब बच्चे आंसर कर रहे हैं, ठीक है ठीक है, ऑल राइट, यस एवरीवन, हाँ बिल्कुल ठीक है, अनविलिंगनेस है, ओके ओके। एक मिनट देखो भाई, रिलक्टेंस का मीन्स है, मैंने आपको लिख दिया है अनिच्छुक, एक मिनट रुकेंगे। रिलक्टेंस का मीन्स है अनिच्छुक होना, अनिच्छुक का मीन्स क्या बना यहाँ पे, अनविलिंग। तो देखो आप यहाँ पे अनविलिंग और बच्चों एंजॉयमेंट का कोई मीन्स ही नहीं बना, अनविलिंग होना और हेजिटेशन होना, ये तो दोनों एक जैसे दिख रहे हैं। ईगरनेस बनेगा बच्चों, ईगरनेस, सॉरी ये अपोजिट हमें देखना है। रिलक्टेंस का उल्टा बनेगा eagerness, A must be the answer, इसको ठीक करेंगे सब बच्चे। रिलक्टेंस तो हेजिटेशन ही होता है, एग्जैक्टली बात बन गई। तो समझ में आ गया, आंसर इसका ए करेंगे, बी आंसर इसका नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। डायरेक्शन आपको देखना है, अपोजिट वर्ड देखना है, किसका बच्चों, course, C O A R S E. अब देखो एक आपका कोर्स होता है C O U R S E, इस कोर्स का मीन्स होता है सिलेबस, लेकिन बच्चों ये कोर्स, कोर्स का मीन्स होता है मोटा, जैसे बालू होता है मोटा, रेत होता है मोटा, तो कोर्स टाइप का, जैसे कोर्स सीरियल्स होते हैं, तो इसका उल्टा क्या बनेगा बच्चों, प्लेजिंग, रूड, पॉलिश्ड या फिर सॉफ्ट, क्या बनाएँगे आप?
ठीक है, ठीक है दीप्ति, आपका ये आंसर है बिल्कुल सही है। जिन बच्चों ने ये आंसर दिया था दैट इज बिल्कुल करेक्ट। अच्छा, राजेश शोप्ट कह रहे हैं, लेकिन बच्चों देखो कोर्स का मीन्स ऐसे ना, जैसे कोर्स मोटा सा हो गया, इसका उल्टा क्या बनेगा? पोलिश्ड। पोलिश्ड, पोलिश्ड करके आप उसे खुरदुरा या मोटा सा नहीं रहने देते हैं, पोलिश्ड आंसर बनेगा ना कि सॉफ्ट बनेगा, है ना। सॉफ्ट बनेगा उल्टा हार्ड का, अगर हम हार्ड कह दें, है ना बच्चों। बात समझ में आ रही है सबको? तो आंसर हमारा होगा, हाँ कोर्स रफ होता है, बिल्कुल सही है दीप्ति। अगला हम देखते हैं बच्चों इसमें which of the following word is misspelled. आपको मिसस्पेल्ड को यहां पे फाइंड आउट करना है। तो देखो करियर, क्रिएटर, सेंटर या फिर बच्चों कैरियर। देखो ऊपर वाला देखो ये करियर होता है, जो हमारा करियर हम बनाते हैं ना अपना, मतलब करियर बनाएंगे तो इसको बेसिकली करियर कहते हैं, इस तरह से बोला जाता है। नीचे है कैरियर, इसको कहते हैं बच्चों कैरियर। हम हमेशा कहते हैं हम अपना कैरियर बनाएंगे। कैरियर का मीन्स होता है, जैसे आपने साइकिल देखी है बच्चों, साइकिल, साइकिल मैक्सिमम बच्चों ने देखी होगी। इस साइकिल में पीछे की तरफ यहां पे होता है, ये इस तरह से बना होता है जिसपे एक सामान रखते हैं या फिर बैठ के जाते हैं, कैरी करने वाला कैरियर कहलाता है। तो इसको ध्यान रखेंगे। तो आंसर बताएंगे सब बच्चे। इसमें अगर हम देखें तो बच्चों सेंटर गलत है, सेंटर, सेंटर की जो स्पेलिंग होती है वो होती है C E N T R E, C answer बनेगा आपका। सेंटर की स्पेलिंग बाकी तो सही है। नीचे वाला कैरियर जो होता है ये साइकिल के पीछे वाला कैरियर, जैसे पब्लिक कैरियर भी कहते हैं। और बच्चों ये करियर होता है आपका जो आप बनाते हैं, जैसे करियर विल, ये ऊपर वाला करियर विल है, लेकिन सब बच्चे उसे हमेशा कैरियर विल कहते हैं। That is not career will, it is career will, है ना बच्चों, समझ पा रहे हैं? इसके प्रोनाउंसिएशन में हल्का सा डिफरेंस है। जैसे कई सारे वर्ड्स हमारे पास होते हैं, आपने ये वर्ड देखा होगा टेस्ट और टेस्ट, तो हम इनमें अक्सर गलती करते हैं। ज्यादातर बच्चे देखे हैं मैंने, वो कहते हैं आज मेरा टेस्ट है क्लास में, आ चलो इसको टेस्ट करते हैं, इस खाने को टेस्ट करते हैं। खाना टेस्ट होता है और टेस्ट जो होता है ये बच्चों क्लास में आपका परीक्षण होता है। ठीक है जी, अगले क्वेश्चन को देखेंगे। पंक्चुएशन आपको देखना है, punctuation, find out the correct one. तो देखो इन चारों में से आपको फाइंड आउट करना है कि करेक्ट पंक्चुएशन किसमें बना है, सही वाला पंक्चुएशन बच्चों किसमें बना है। क्या फर्स्ट में है हमारा the creator answered yes but, yes but by accepting the burden, है ना, ये गलत हो रहा है, देखो गलत हो रहा है पूरी तरह से। अब इसको देखें क्रिएटर आंसर्ड यस, यस दोनों तरफ से गलत हो रहा है। द क्रिएटर आंसर्ड ये थोड़ा सही लग रहा है, इन्वर्टेड कोमा से फिर कोमा लगा, yes but by accepting the burden will show, और ये बच्चों एक करेक्ट यहां पे बंद भी हो रहा है, है ना, फुल स्टॉप लगाया, तो आंसर आपका सी बनेगा। एग्जैक्टली बच्चों, बहुत अच्छे, सभी ने सही आंसर दे दिया है। मैं तो आंसर देख भी नहीं पाया, कई बच्चों ने करेक्ट आंसर दे दिया है। अब आपको देखना है बच्चों इसमें Select the most suitable substitute for the underlined phrase. In this given sentence, anyone who has worked with my uncle, यानी यहां से इसको देखेंगे सेंटेंस को बच्चों, anyone who has worked with my uncle knows that he is someone who will call a spade a spade. इस वर्ड का मीनिंग आपको बताना है, इस फ्रेज का मीनिंग। तो क्या talk about digging, plain terms, about agriculture या बच्चों अबाउट स्पेड्स। 13 नंबर का बताएंगे। हाँ, because he is replying, बिल्कुल सही है। 13 का बी मैक्सिमम बच्चों ने बता दिया है, बहुत अच्छे अंजू, ज्योति, सबिया, राहुल, राखी। इसका आंसर बच्चों बनेगा टोक इन अ प्लेन टर्म्स। मतलब इसको, इसका मीन्स होता है बच्चों सीधे सीधे कहना, स्पेड को स्पेड कहना, सीधे सीधे कहना, उसमें कोई भी बनावट नहीं रखना, सीधे सीधे जो भी बात है उसको सीधे सीधे, होता है ना, ये बड़ा पर्सन सीधे सीधे कह देता है, स्पेड स्पेड कहता है। Farming depends on water, farming किस पे डिपेंड करती है बच्चों? वाटर पे डिपेंड करती है। फिर लिखा है which will be available only during the monsoon. तो इसने पूछा है ये जो अंडरलाइंड है ये कौन सी है, एडजेक्टिव क्लॉज है, एडवर्ब, प्रिंसिपल या बच्चों नाउन क्लॉज। आप खुद बताइए। Which will be available only during the monsoon, ये बच्चों कैसी, और सभी बच्चे सही जवाब देंगे। आज मॉर्निंग में आपने इसको किया है क्लास में। फार्मिंग डिपेंड्स ऑन वाटर। अच्छा बफरिंग का इश्यू हो रहा है, ओके ओके ओके, एक मिनट बच्चों मैं चेक कर लेता हूं इसको, ये ऐसा क्यों हो रहा है। हाँ जी, बफरिंग इसमें हो रही है आज, इसको थोड़ा सा चेंज करके देखते हैं, कोई बात नहीं है। अच्छा एक काम करेंगे सब बच्चे, अ, देखो चलता है कि नहीं, ये बफरिंग करना है बच्चों, एक मिनट लगेगी हमें इसको, आ, आ, जो हमारा लाइक इसमें कहते हैं, अब देखते हैं शायद ठीक रह जाएगी। हाँ बिल्कुल सही है बच्चों, ये एडजेक्टिव क्लॉज बनेगी। कौन सी बनेगी? एडजेक्टिव क्लॉज, ठीक है जी। उसका सबसे बड़ा कारण है बच्चों, लिखा है farming depends on water, farming water पे डिपेंड करती है। हाँ वाटर को मॉडिफाई करा है, बहुत अच्छे। तो कौन सा पानी, विच विल बी अवेलेबल, तो विच का आंसर बन रहा है, ये विच का आंसर दे रहा है। हाँ बिल्कुल ठीक है राखी, देखो सब बच्चे समझ पा रहे हैं, मुझे खुशी हो रही है इस बात की कि आपने फटाफट आंसर कर दिया है, वेरी गुड बच्चों। Question number next, choose the correct meaning of the underlined word. Underlined word क्या है बच्चों? एकिलस हील्स। एकिलस हील्स का मतलब होता क्या है? आपने एकिलस की मूवी भी देखी होगी बच्चों जी, आंसर कीजिए। हाँ अच्छा अभी भी हो रही है, अब तो ठीक हो गई होगी बफरिंग जहां तक मुझे लग रहा है। अब बच्चों बफरिंग ठीक होनी चाहिए आपकी।
वीकनेस, बहुत अच्छे, बिल्कुल सही है ज्योति, रीना, राखी, करेक्ट आंसर दे दिया है बच्चों। इसका मीन्स होता है वीकनेस। तो एकिलस हील्स जैसे होता है ना, आपने सुना था दुर्योधन की, दुर्योधन की जंघा थी, दुर्योधन की जंघा सबसे कमजोर थी, वो उसकी एकिलस हील थी, ये समझ लो। तो एकिलस की हील क्या थी, वो बच्चों उसकी वीकनेस थी, ऐसे मानेंगे इसको। डन। अगले क्वेश्चन पे देखते हैं। Pick the sentence which is correctly punctuated. आपको बच्चों फिर से पंक्चुएशन देखना है। ओ no I forgot I I phone her now, oh no I forgot I phone her now. बताइए कौन सा बच्चों सही है इनमें से चारों में से। देखो ओ नो आई फॉरगोट के बाद में ये दिया है, ये बच्चों गलत हो रहा है। ओ नो दो नहीं आएँगे, ओ नो बन सकता है comma, I forgot full stop, I phone her now, गलत बच्चों क्योंकि इसमें कोमा नहीं आएगा, है ना, ए ही आंसर सही बनेगा। हाँ मैक्सिमम बच्चों ने सही जवाब दे दिया, बहुत अच्छे जी पिंकी। अच्छा अभी भी, अच्छा एक काम करते हैं, इसको एक मिनट लगेगी बच्चों, इसको जरा, अ, वो कर लेते हैं हम, जरा इसको चेंज करके देख लेते हैं, इसके कनेक्शन को चेंज कर लेते हैं बच्चों, एक मिनट लगे। हाँ जी बच्चों मुझे बताइए अब कुछ ठीक हुआ या उतना ही है? अगर मैं बताऊं आपको तो नेटवर्क बहुत अच्छा है, बिल्कुल क्लियर हो रहा है नेटवर्क, काफी अच्छी नेटवर्क की स्ट्रेंथ है, but still it, it looks like के वहां पे बफरिंग है। यस बच्चों आप मुझे बताइए कुछ ठीक हुआ क्या? अच्छा वॉल्यूम नहीं आ रहा है? हेलो हेलो हेलो, वॉल्यूम आनी चाहिए। तो बच्चों इसमें आंसर अगर हम देखेंगे तो आंसर हमारा बनेगा, चलिए ठीक है ना, ओके। तो बच्चों इसमें आंसर हमारा ए ही बनेगा। आंसर हमारा क्या बनेगा यहाँ पे, A would be the answer.
A would be the answer. Question number next पे जाते हैं। Change the voice of the following sentence. It is, it is report and that many people are homeless after the earthquake. अच्छा, वीडियो ही क्लियर नहीं है, ये आप कह रहे हैं। हाँ जी, बफरिंग की कंडीशन इसमें बन रही है, बीच बीच में प्रॉब्लम आ रही है, मैं देख पा रहा हूं, क्योंकि बारिश काफी हुई है आज भी, मॉर्निंग से बारिश हो रही थी दोपहर तक, तो कनेक्शन नेटवर्क की प्रॉब्लम आ गई मुझे लगता है। जी बच्चों बताइए क्या बनेगा इसमें। Change the voice of the sentence, sentence की बच्चों वॉइस आपको चेंज करनी है। यस बच्चों, सी, 17 का C answer, earthquake has made many people homeless. लेकिन बच्चों ये तो देखो, it is, uh, it is report and, it is report and that many people are homeless after the earthquake. तो many people are reported to be homeless after the earthquake. हाँ जी बच्चों, ए आंसर बनेगा, बिल्कुल सही है। आंसर इसका क्या होगा बच्चों, A, many people are reported to be homeless after the earthquake, ये क्वेश्चन आंसर बनेगा हमारा। A the answer of question number 17। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। डायरेक्शन है बच्चों, after I saved money, question क्या है आपका, after I saved money some money I shall go abroad. तो यहां पे क्या लिखा है, आई सेव्ड की जगह आपको बताना है क्या आएगा, shall save, should have saved या बच्चों have saved. After I have saved some money I shall go abroad, क्या बनाएंगे आप? हाँ जी बच्चों, क्या बनाएंगे आप?
ए होना चाहिए। इसमें बच्चों आंसर आपका सी बनेगा। देखो इसका मतलब क्या है, have saved, after I have saved some money, जब मैं बचा चुका हूंगा आई शैल गो अब्रोड, ठीक है, ये बाद वाला है, ये फर्स्ट वाला है, तो ये किसमें बनेगा, हैव सेव्ड में बनेगा। तो आंसर आपका बच्चों सी आएगा क्वेश्चन नंबर 18 का। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं 19, can you arrange the car to be ready this evening. तो इसमें क्या कह रहा है, इंप्रूवमेंट कह रहा है, कैन यू अरेंज कार। तो आपको देखना है बच्चों इसमें arrange the car, can you arrange the car to be ready this evening, can you arrange with the car, can you arrange for car, can you arrange the that the car, या नो इंप्रूवमेंट, क्या आएगा? सी। ओके ओके ओके, ऑल राइट बच्चों, ठीक है, ठीक है जी, ठीक है। 19 का बी आपने कहा है, can you arrange for the car, exactly B answer जाएगा बच्चों, answer should be B, can you arrange for the car, ठीक है जी। तो डी नहीं बल्कि सी आंसर बनेगा, can you arrange for the car to be ready this evening. Question number 20, everyone would die for his country, affirmative, interrogative, choose the correct interrogative sentence for the following affirmative. इसके लिए बच्चों इंटेरोगेटिव आपको बनाना है। Everyone, everyone would die for his country, तो बताओ who would not die for his country, whom would die, कोई बात ही नहीं बनी। वुड यू, वुड एवरीवन, नहीं। शुड वन डाई, नहीं। तो आंसर क्या बनेगा बच्चों आपका, ए बनेगा, who would not die for his country, assertive है, बिल्कुल सही है बच्चों। 19 का डी बनेगा और 20 का हमारा ए बनेगा, बिल्कुल सही है वीना। क्वेश्चन नंबर 21 को देखेंगे, it is foolish to waste time in reading trash, it is foolish to waste time in reading trash. तो बच्चों क्या आंसर बनाएंगे इसका, बताइए।
जी आशु, अच्छा नेटवर्क की प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि ये बड़ा स्मूथली नहीं चल पा रहा है, राइट बच्चों। 21 में बच्चों आपको इसको अगेन उसी तरह से बदलना है जैसे आपने पीछे बदला था। ये सेंटेंस कैसा है आपका, अफर्मेटिव, आपको इसको इंटेरोगेटिव में चेंज करना है। क्वेश्चन नंबर 21 में बच्चों इंटेरोगेटिव बनाना है आपको, ठीक है तमन्ना, इंटेरोगेटिव बनाना है, इंटेरोगेटिव। ओके, तो देखो जरा, इट इज फुलिश टू, इसमें क्या बनेगा, सीधी सी बात है सी बनेगा बच्चों। Why waste time in reading trash, why से बन जाएगा, एग्जैक्ट हो गया। Question number next, I have read golden by Godan by Premchand. बच्चों आपको इसको इंटेरोगेटिव बनाना है। I have read Godan by Premchand, तो देखो does you read, who has written, या व्हेन डिड यू रीड, या फिर हैव यू रेड। तो अगर हम लास्ट वाला देखें बच्चों ये जम रहा है हमारा, तो आंसर हमारा क्या बनेगा, डी यहां पे। हाँ जी नेटवर्क प्रॉब्लम है, बिल्कुल सही है बात रीना। तो 22 का बच्चों आंसर डी बनेगा, करेक्ट। अच्छा एक वर्क हम ऐसा करते हैं आज इसमें 22 क्वेश्चन ही रखते हैं। एक तो नेटवर्क प्रॉब्लम हो रही है और समय काफी आगे निकल गया है, है ना बच्चों। तो नेक्स्ट क्लास भी हमारी शुरू होनी है, हम इसको यहीं पे स्टॉप कर देते हैं। तो इतने क्वेश्चंस बच्चों आज आप करेंगे बढ़िया से, ठीक है जी। Today you have to make these much question. तो देखो लगातार आपकी प्रैक्टिस चल रही है बच्चों, लगातार आप वर्क कर रहे हैं, इसको वर्क को लगातार बना के भी रखें, ठीक है जी। जी बच्चों 22 का डी बनेगा। तो वीडियो को लाइक कर लें सब बच्चे, शेयर कर लें, सब्सक्राइब कर लें। ऑल राइट बच्चों, चलिए कल मिलते हैं। Thank you so much, have a great time.